खूबसूरत हो जाएगी सबसे पहली बात टेक अप 15-45 मिनट्स वाक एवरी दे and when you walk, smile रोज 15-45 मिनट्स वाक करें और जब आप वाक करें तो आपके चहरे पे खुशी हो आपके मन में खुशी हो दूसरी बात सिट अन साइलेंस for at least 15 minutes each day रोज कम से कम 15 minutes silence में खुद के साथ बैठें तीसरी बात when you wake up in the morning pray to ask God's guidance for your purpose today जब सुबह उठें परमात्मा से प्रे करें प्रार्थना करें कि वो आपके दिन को खुबसूरत और सुन्दर बनाए और उसे सही मकसद दें चौथी बात and eat less food that is manufactured in plants वो फूड ज़्यादा खाए जो पेडों पे उखता है जो फूड फेक्टरी में बनता है वो सरफ प्रोड़क्ट है आहार नहीं है जितना लाइफ और ग्रीन फूड खाएंगे उतनी लाइफ एनरजी आप में बनी रहेगी पांचवी बात जो आपकी हेल्थ को बहतर बनाएं जितनी अच्छी आपकी हेल्थ होगी उतनी अच्छी आपकी दुनिया होगी छठी बात हर दिन कम से कम तीन लोगों को आप हसाएं उनके चहरे पर मुश्कुराहट लाएं जब कोई आपकी वजह से खुश होता है तो आपको आपकी जिन्दगी भी खुबसूरत लगने लगती है आपको आपकी जिन्दगी से भी प्यार हो जाएगा साथ भी बात डोंट वेस्ट यूर टाइम एन एनरजी अपना समय और शक्ती नेगेटिव बातों पे वेस्ट ना करें बुराई करने में वेस्ट ना करें ये मत सोचो कि क्या बुरा है क्या गलत है बलकि अपना समय और शक्ती पॉजिटिव बातों में लगा है ये सोचे कि जिन्दगी कितनी खुबसूरत है कि आपको जिन्दगी में क्या मिला है आठवी बात अपना सुभह का नाश्ता एक राजा की तरह करें मतलब अच्छे से करें और अपने दिन का भोजन एक प्रिंस की तरह करें मतलब कम खाएं और रात का खाना बिलकुल छोटे बच्चे की तरह करें मतलब बिलकुल ही कम खाएं नवी बात लाइफ इसंट फेर बट इस स्टिल गुज अपनी एक परमानेंट सोच बना ले जिन्दगी में सब कुछ हमेशा अच्छा ही हासल नहीं होता पर फिर भी जिन्दगी बहुत अच्छी है दसवी बात लाइफ इस टू शोट तू वेस्ट टाइम हेटिंग एनिवन फोगिव देम फोर एवरिटिंग जिन्दगी बहुत छोटी है इसलिए इसे लोगों से नफरत करने में नहीं लोगों को शमा करने में और प्यार करने में गुजारें ग्यारवी बात Be easy Don't take yourself So seriously सरल बन कर जीओ खुद को ज़्यादा seriously मत लो जिन्दगी का आनन लेना सिखो हर बात को दिल से लगा के मत बैठो Show must go on बारवी बात Help the needy Be generous Be a giver Not a taker जने आपकी जरुत हो उनकी मदद करे Kind person बने दयालू इंसान बने तेरवी बात Remember that You are too blessed Not to be stressed हमेशा याद रखें कि आप पे परमात्मा की बहुत किरपा है वो हमेशा आपके साथ है उनकी blessings आपके साथ है इसलिए कभी भी किसी बात के लिए भी जन्दगी में stress ना लें चौधवी बात Each night before you go to bed Pray to God and be thankful रात को सोने से पहले परमात्मा से परार्थना करे और उन्हें धन्यवाद दे इसे एक खुबसूरत दिन के लिए जो उन्होंने आपकी जिन्दगी में दिया है और पंधरवी बात Be always grateful and thankful जिन्दगी को धन्यवाद के भाव से भर दे कंप्लेन करना छोड़ दे क्या कमी है ये मत सोचे क्या मिला है हमेशा ये सोचे यदि ये 15 बाते आप अपनी जिन्दगी में अपना लेंगे और इन बातों को अगर अपनी जिन्दगी का हिस्सा बना लेंगे तो आपकी जिन्दगी आपको बहुत खुबसूरत लगने लगेगी आपको आपकी जिन्दगी से प्यार हो जाएगा हर शिकायत दूर हो जाएगी हर दर्द दूर हो जाएगा